नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Swapnil sagar jain NIRAMAY HOMEOPATHY के अपने इस यूट्यूब channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपसे बात करने वाला हूं आंखों की एक बीमारी के बारे में, जो एक जनरल समस्या है, लेकिन वो जनरल समस्या भी लोगों को बहुत ज़्यादा परेशान कर देती है और उसके कारण व्यक्ति की देखने की क्षमता जबरदस्त रूप से प्रभावित हो जाती है। मैं आज आपसे बात करूंगा EYE FLOATERS के बारे में। सामान्यतः आपने देखा होगा कि जब भी कभी आप लोग या तो एकदम से सूरज की रोशनी को देख लें, या फिर किसी बल्ब को देख लें, लाइट जिसमें बहुत ज़्यादा तेजी के साथ जल रही हो, या फिर कोई हेलोजन जैसी कोई लाइट जो तेज लाइट होती है उसको देख लें, तो आपकी आंखों के सामने एकदम से काला काला छा जाता है। इस समस्या को आई फ्लोटर कहते हैं जनरल भाषा में। लेकिन ये आई फ्लोटर जो अपने आप ठीक हो जाता था वो एक बीमारी बन जाता है उन केसेस में जिनमें कि आंख के अंदर पाया जाने वाला एक विट्रस ह्यूमर, जो एक चिपचिपा पदार्थ होता है, वो विट्रस ह्यूमर आंख के दो तिहाई हिस्से पर कब्जा कर लेता है। उस कंडीशन में क्या होता है कि व्यक्ति की फील्ड ऑफ विजन जो होती है, यानी कि उसके देखने की जो शक्ति होती है, उसके देखने का जो क्षेत्र होता है, उस देखने के क्षेत्र में उसे काले काले ग्रे कलर के छोटे बड़े धब्बे दिखाई देने लगते हैं, जिससे कि उसकी देखने की जो क्षमता होती है वो प्रभावित होती है। सीधी सी बात है, व्यक्ति को यदि कुछ देखना है और उसकी आंखों के सामने कोई काला धब्बा है और या फिर ग्रे कलर का कोई धब्बा है, तो वो व्यक्ति कैसे देखेगा? तो ये जो कंडीशन होती है ये EYE FLOATERS कहलाती है। और ये जो EYE FLOATERS होते हैं ये एक आंख में भी हो सकते हैं और दोनों आंखों में भी हो सकते हैं। सामान्यतः ये देखा जाता है कि जब भी मरीज अपनी आंखों को इधर-उधर घुमाता है ये फ्लोटर्स उसके साथ चलते हैं, यानी कि वो इस तरफ देख रहा है तो इधर हो जाएगा, इस तरफ देख रहा है तो इधर हो जाएगा। तो ये जो समस्या होती है ये व्यक्ति के देखने की क्षमता को बड़ी बुरी तरह से प्रभावित करती है और कई लोग बड़े इस बीमारी से परेशान होते हैं। आज इस वीडियो में मैं आपको EYE FLOATERS की कुछ दवाओं के बारे में बताऊंगा जो कि बहुत अच्छी दवाएं हैं, सिम्टम से मैच करके जब हम देते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहली मेडिसिन होती है इसमें आर्निका। आर्निका का हमेशा मैं आपको उपयोग बताता हूं कि जिन लोगों में कोई भी बीमारी चोट लगने के कारण हुई हो उस केस में आपको आर्निका उपयोगी है। ऐसा ही EYE FLOATERS के केस में भी होता है। यदि किसी व्यक्ति को या बच्चे को या बड़े को खेलते समय आंख में कोई चोट लग गई, कोई काम करते समय आंख में कोई चोट लग गई और उसके बाद से उसको EYE FLOATERS दिखाई देने लगे, यानी कि उसकी आंख के सामने उसको काले ग्रे कलर के धब्बे दिखाई देने लगे, तो आप समझ जाइए कि फिर उस व्यक्ति को ARNICA MONTANA नामक जो homeopathy दवा है वो देना है। ARNICA MONTANA हमें कैसे देना है उस व्यक्ति को? 200 पोटेंसी में 4 बूंद हफ्ते में केवल एक बार देना है। धीरे धीरे तीन से चार महीने में उसकी ये जो समस्या होगी वो पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। इसकी दूसरी मेडिसिन होगी फाइसोस्टिग्मा। फाइसोस्टिग्मा भी होम्योपैथिक मेडिसिनल सिस्टम में आंखों के लिए बहुत अच्छी दवा मानी जाती है। और जिन लोगों ने मेरा ग्लूकोमा वाला वीडियो देखा हो, यानी कि काला मोतियाबिंद के ऊपर जो मैंने वीडियो बनाया था, उसमें मैंने आपको बताया है कि फाइसोस्टिग्मा कितने अच्छे तरीके से व्यक्ति की आंखों की जो समस्याएं हैं उनको ठीक करती है। तो EYE FLOATERS के लिए भी ये बहुत ज़्यादा उपयोगी मेडिसिन होती है। फाइसोस्टिग्मा हमें किन मरीजों में देना है? उन मरीजों में जिनमें कि EYE FLOATERS के कारण शॉर्ट साइटेडनेस हो गई है, यानी कि मायोपिया हो गया है, उनकी जो दृष्टि है वो कम हो गई है। इसके साथ में आंखों में दर्द बहुत ज़्यादा होता है, मतलब फ्लोटर्स के कारण उनको दर्द की भी शिकायत है। कभी-कभी ये देखा जाता है कि मसल्स में प्रेशर पड़ने लगता है, जिसके कारण भी आंखों में दर्द होना शुरू हो जाता है। तो यदि किसी व्यक्ति को ऐसी कोई सिम्टम है कि EYE FLOATERS हो रहे हैं, आंखों में दर्द हो रहा है और शॉर्ट साइटेडनेस है, तो उस व्यक्ति को हमेशा फाइसोस्टिग्मा देना है। कैसे देना है कि फाइसोस्टिग्मा की 30 पोटेंसी की दो दो बूंद दिन में तीन बार व्यक्ति को देना शुरू कीजिए, तो उससे उसकी EYE FLOATERS की समस्या भी दूर हो जाएगी, उसकी आंखों की शॉर्ट साइटेडनेस भी काफी हद तक कंट्रोल होगी, पूरी तरह खत्म नहीं होगी। मैं शॉर्ट साइटेडनेस की बात नहीं कर रहा हूं उसको ठीक करने के लिए, उस पर कंट्रोल होगा, धीरे धीरे कम होगी, पूरी तरह खत्म कभी नहीं होती, क्योंकि यदि हो गई होती तो मैंने भी अपना चश्मा उतार दिया होता। तो होम्योपैथी में ऐसी कोई चश्मा उतारने वाली दवा नहीं है, लेकिन काम जरूर करती हैं दवाएं। इसके साथ में उसके आंखों की दर्द की समस्या भी खत्म हो जाएगी। तो फाइसोस्टिग्मा का हम इस तरह से उपयोग कर सकते हैं। इसके साथ में अर्जेंटम नाइट्रिकम भी बहुत अच्छी मेडिसिन है जो कि EYE FLOATERS पे काम करती है। अर्जेंटम नाइट्रिकम हमें उन व्यक्तियों को देना है जो व्यक्ति मानसिक और शारीरिक रूप से अपने को कमजोर महसूस करते हैं, जिनके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी होती है, उन लोगों में अर्जेंटम नाइट्रिकम अच्छा काम करती है। उन्हें गले में बड़ी खराश रहती है, बोलना शुरू करने के पहले उन्हें खराशना जरूर पड़ता है, ये कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है। और आंख का कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम क्या होगा कि उन्हें EYE FLOATERS के रूप में ना काला धब्बा दिखाई देगा ना ग्रे धब्बा दिखाई देगा, उन्हें ब्राउन कलर का स्पॉट दिखाई देगा। ये कैरेक्टरिस्टिक सिम्टम है। मैं आपको मेडिसिन उसी हिसाब से बता रहा हूं जो उस कंडीशन को ठीक करेगी। तो यदि काला और ग्रे कलर का धब्बा दिखाई दे रहा है इंजुरी के कारण तो आर्निका, काला और ग्रे कलर का धब्बा दिखाई दे रहा है आंख में दर्द के साथ तो फाइसोस्टिग्मा, और काला और ग्रे कलर का धब्बा दिखाई नहीं दे रहा है, ब्राउन कलर का धब्बा दिखाई दे रहा है, ब्राउन कलर का स्पॉट दिखाई दे रहा है, तो फिर अर्जेंटम नाइट्रिकम देना है उन व्यक्तियों में जो कि शारीरिक और मानसिक रूप से अपने अंदर अपने आप को कमजोर महसूस करते हैं। अर्जेंटम नाइट्रिकम की पोटेंसी 200 रहेगी। 200 पोटेंसी की चार बूंद हफ्ते में एक बार मरीज को देना है। तीन से चार महीने मिनिमम इसका कोर्स होगा। लक्षणों की तीव्रता और क्रॉनिसिटी के बेसिस पे ज्यादा भी हो सकता है। इसके बाद एक दूसरी मेडिसिन आती है जिसे कि KALI CARB कहा जाता है या काली कार्बोनिकम कहा जाता है। काली कार्बोनिकम हम किन व्यक्तियों में यूज करेंगे? स्टूडेंट्स में। कैसे?
कि यदि कोई ऐसा बच्चा है, बड़ा है, बुजुर्ग है, जो पढ़ाई का काम करता है, न्यूज़पेपर पढ़ रहा हो सकता है, किताब पढ़ रहा हो सकता है, यानी कि इसका जो मेन सिम्टम होगा वो पढ़ाई होगी। तो यदि किसी व्यक्ति को पढ़ते समय यानी कि रीडिंग करते समय, पढ़ाई करते समय आंखों में फ्लटर्स आने लगते हैं, फ्लोटर्स आने लगते हैं, उन व्यक्तियों को काली कार्ब देने की जरूरत होती है। वैसे सामान्यतः वो देखेंगे उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है, और जैसे ही वो पढ़ना शुरू करेंगे और उन्हें एकदम से उनकी जो विजन है वो डिम होने लगेगी और उन्हें धब्बे दिखाई देने लगेंगे, स्पॉट्स दिखाई देने लगेंगे। तब उन व्यक्तियों में हमें काली कार्बोनिकम का यूज करना है, काली कार्ब का यूज करना है। काली कार्ब की 200 पोटेंसी ही यूज करना है, 4 बूंद देना है, हफ्ते में केवल एक बार देना है, और ऐसा हमें 3-4 महीने तक करना है, यानी कि लंबे समय तक हमें इसका उपयोग करना होगा। धीरे-धीरे ये समस्या जो है व्यक्ति की खत्म होती है। तो ये जो सभी दवाएं हैं ये आपको किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर पे बड़ी आसानी से मिल जाएंगी, ऑनलाइन फार्मेसी से भी आप मंगा सकते हैं। मैं किसी को दवा ना बेचता हूं ना भेजता हूं, क्योंकि मेरा कंसल्टेशन का काम है, और ये बात मैं आजकल आपको अपने हर वीडियो में बताने लगा हूं ताकि ये बात लोगों तक पहुंच जाए कि मैं केवल कंसल्टेशन का काम करता हूं, मेरी कोई होम्योपैथिक फार्मेसी नहीं है। आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आगे के वीडियोस में मैं आपसे बात करूंगा कुछ नई बीमारियों के बारे में और उनकी होम्योपैथिक दवाओं के बारे में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।